जिसने तुमसे तुम्हारी सारी ताकते छीन ली क्या वो तुम्हारे मोहबत के लायक है? बताओ सिंसिंद, बताओ हमें चलो, चलो क्या कर रहे थे तुम वहाँ? और कौन-कौन है तुम्हारे साथ? यह क्या हो रहा है? कोई नहीं था मेरे साथ अकेले था मैं वहाँ जोट! कई और पैरों के निशान देखी हैं मैंने वहाँ साथ बोलो सिर्फ साथ मुकाबला करना है तो मुझसे कर पच्चे से नहीं तो तुम हो वो औरत जिसकी वज़े से ये बच्चा मीनार तक पहुँच गया हाँ और मैं ही बनूँगी बजे तुम्हारे मौत की हमीजा मालूम है मुझे उससे ज्यादा ताकत है तुम्हे इसके लिए मैंने अपने फरेब के चाल में तुझे भसा दिया है और इस जाल के अंदर से तुम अपनी ताकत इस्तेमाल नहीं कर सकती क्यों गए थे तुम मिनार के पास और कौन था तुम्हारे साथ में मैं यह से भागने की कोशिश कर रहा था मुझे लगा कि वहाँ कोई खुफिया रास्ता होगा एक और जूट लगता है तुम्हे तुम्हारी सिंदिगी से आजाद करना ही पड़ेगा नहीं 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 तो अगर इन्हें को छोग गया तो अली मेरी मदद कभी नहीं करेंगा इन्हें बचाने के अनावा और कोई रास्ता नहीं है मेरे पास नहीं रुख जाओ हमारे आका इपलिस के हुकम के खिलाब चाकर तुम उनके घुलामों की जान नहीं ले सकते शेयताने मलीका नहीं हो तुम मुझे हुकम देने को हक नहीं है तुमे तुम्हारी इतनी जुर्ड़त कि तुम सिमसिम की तोहिंग करो चोड़ो मुझे इस लड़के को मारने से आज कोई नहीं बचा सकता अली जब तक मैं सित्था हो मेरे मचो कोई चूब नहीं सकता अफी बाबा अम्मी जान अली बाबा आगर तुम्हें तुम्हारी मौत यहां खीची लाई मौत नहीं मेरे अपनों की संद्गी मुझे यहां खीच कर लाई है मुझे अली के मदद करनी होगी आगा इबलिस बहुत खुश होंगे कि मैंने अली बाबा का काम तमाम कर दिया अली से पहले तुझे ही मार देता लेकिन वो क्या है न कि मा के सामने बेडों को मारने का ही मजा कुछ और है तुम्हें क्या लगता है तुम्हारे ये चोटे मोटे चादू से तुम्हें और तुम्हारे बेटें को देख नहीं पाऊंगा अब तुम्हें और तुम्हारे बेटें का एक साथ ही खात्मा होगा अली अली? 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 इतना गहर है जखम? कैसे लगी ये जूट? बस उशेतान कट पुतली को क्याद करते वक्त अम्मी ये रेकट पुदली और बाकी के शैतान जिने मैंने कैद किया है अली तुमने अपनी बहादुरी और अकलमंदी से नामुम्किन को भी मुम्किन कर दिया आज अगर तुम्हारे अब्बु जिंदा होते उन्हें तुम पर नाज होता अराम करने का वक्त नहीं है तुम्हारे पास अली खबर मिली है कि अब्लिस आखरी सवाल के दुनिया में पहुच किया है और बहुत जल्द जवाब खोच कर उस साथो आयाम में ले जाने वाला नायाब पत्थर भी ढूण लेका ऐसा कभी नहीं हो सकता मुझे पूरा यकीन है कि हाते मुंसाथ सवालों के जवाब को दोड़कर उसनायाब मत्तर को इब्लिस से पहले हासल कर लेका तब भी अली बहुत जल्द नीला तारा चांद के पास से गुजरने वाला है और उससे पहले तुमें इब्लिस के सभी शैतानों को कैद करना है सादा वक्त नहीं है तुमारे पास अम्मी आप बच्चों को लेकर किसी महफूस जगा पर चले जाएगे नहीं अली हम ऐसा नहीं कर सकते हैं अगर मिनार बनने का काम रुप गया तो इब्लिस को पता चल जाएगा कि कुछ तो गड़ पर है हम ये खत्रा नहीं उठा सकते हैं इसलिए बच्चे और बाकी सब को मिनार बनाने का काम जारी रखना ही होगा मैं अपने बच्चों को और तखलीफ में नहीं देख सकता अली जब तक बच्चों के साथ उनकी अली बाबा है बच्चों को कुछ नहीं होगा सिम्सिम बिल्कुल ठीक कह रही है हमें इबलिस को इस बात का शक नहीं होने देना चाहिए कि उसके पीट की पीछे कोई साज़ेश रची जा रही है। यकीन नहीं हो रहा। रोश्नी सिमसिम की ख्याल पर रासी हो रही है। इस अंगत का असर है सिमसिम। हमारे साथ रह रहे कर तुम भी अकल मंद हो गई हो। अली, इबलिस के अगले शैतान को क्याद करने का सफर शुरू करना है तुम्हें कल। लेकिन फिलहाल मेरे कमरे में चाओ। वहां कुछ है तुम्हारे लिए। मर्जीना? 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 अली? अली हम यहाँ हैं? अली? मर्जीना? मर्जीना कहा हो तुम? अली? मर्जीना? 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 तुम्हें किस इसे? क्योंकि एब लिस न उसे अपने जादु से यहा पर कैद करके रखा है विस्तम्हें हमें मर्जीना को यहां से आजाद कराना होगा, अभी. हम ऐसा नहीं कर सकते, क्योंकि यह बलिस का जादू है, और इस जादू को हम नहीं तोड सकते हैं. मर्जीना? तुम फिक्र मत करो, अली. इसके अंदर मर्जीना बस कमजोर हुई है, और उसकी जान को कोई खत्रा नहीं है, क्योंकि यह बलिस मर्जीना से निखा करना चाता है, और हर हाल में, उमर्जीना को महफूस ही रखे का. क्या हम इसे तोड कर मर्जीना को आजाद नहीं करा सकते हैं? अगर हमने इसे तोडने की कोशिश की, तो साथ ही साथ मर्जीना की सासों की दूर भी तूच जाएगी. अब जब तक इबलिस की शैतानी ताकतों को हम कमजोर ना कर दें, और बाकी शैतानों को तुम कैद ना कर लो तब तक तुम्हें मर्जीना को समाल कर रखना होगा. मुझे माफ कर देना मर्जीना, पर मैं तुम्हें चाह कभी यहां से असाथ नहीं करा सकता. मुझे माफ कर देना. अली… अली आपो हमारे पास देखते हैं, हम अपने सारे दुख और अपनी सारी तकलीफें हम भूल गए हैं. मैं वादा करता हूं, मर्जीना, तुम्हें इस कैट से बहुत चल्दा आजाद गरवाँगा मैं. हमें आजादी नहीं चाहिए अली, हमें तो बस आपका साथ चाहिए. तेरा मेरा नाता, सदिय पुराना, तेरा मेरा नाता. तेरा मेरा नाता। रहे नो माँ रहनु माँ बहुत जल्द इस ख्वाब को अगीकत में तब्दील करूँगा मैं मरजीनद तो मैं बहुत जल्द यहां से आजाद कराऊगा और हम सब तुबारा एक साथ होंगे यह वादा है तुम्हारे अली का अली बाबा का और हम ने चाहिए जब इस विला तक काम दोगा हो जाए तो जी शेखाए ख्याद मुसे चाहर बचेए फिर जाए जाए अब आप संदाव साथ इसी दिया अपते है इबलिस का अशा डर बठाया है इनके दिल और दिमाग में कि यह लोग अभी भी मेनार का काम कर रहे है पर यह नहीं जानते हैं कि मैं इनका इस्तमाल कर रही हूँ इबलिस और अली के जांग में तोनों का खात्मा होगा और जीत मेरी होगी इबलिस से मैं वो काला दिल हासिल कर लोगी और अली से वो रोशन दिल और मेनार का काम पुरा होते हैं और नीले सितारे वाली रात मैं बनोगी शेहिंशाय शेहता और फदा एकाइना इबलिस मुझे बेहम ही बनाना चाह रहा था ना इकना अब अभी इस सिमसिम बनेगी इबलिस के भी बाद्शाह किन ख्यालों में खोई हो सिमसिम मेरा बस एक ही मकसद है अब इबलिस का खात्मा मुझे दो अभी भी यकीन नहीं हो रहा है कि तुब अपनी मुभबत को हमारे मकसद के लिए दोका दे रही हो मुभबत अलाम कहता है वो मुझे सिल्मे के सखम मत कुरे तो अली और येबताओ इबलिस के अगले शैतान को कैद करने के लिए तुम तैयार हो या नहीं मैं पूरी तरह से तैयार हो बस तो मुझे ये बताओ कि उसका अगला शैतान मुझे मिलेगा कहा जहन्म इबलिस के अगले शैपान को केद करने के लिए तुम्हें जहनुम में जाना होगा जहनुम ये तुम क्या कह रही हो, सिम्सिम? एक बार के लिए वहाँ अली चला भी जाएं पर जहनुम से वापस लॉट कर आना किसी भी इंसान के बश्च में नहीं है रॉष्णी मत भूलो कि अली कोई आम इंसान नहीं है पाक ताकतों से भरा रॉष्ण दिल है इसके पास लेकिन सिम्सिम जहनुम जाने का जरूरी क्यों है? इबलिस के सारे शैतानों को कैद कर कि अगर एक छूट भी जाए तब ही इबलिस कमजोर पढ़ सकता है नहीं रॉष्णी क्योंकि जहनुम में जो शैतान है इसका नाम है हुलेन वो इबलिस का सबसे ताकतवर शैतान है इबलिस की आधी ताकते इसी शैतान में है तो अगर इबलिस को कमजोर करना है तो होलेन को कैद करना ही होगा और अली को जहन्नम जाना ही होगा अगर ऐसा है तो उस गुलैन को क्याद करने मैं जहन्नम जाओंगा लेकिन अली तुम अके ले नहीं जाओगे मैं भी चलूँगे तुम्हारे साथ यह आप क्या कह रहे हैं अम्मी अम्मी मेरे पास रोशन दिल है इसलिए मैं जहन्नम की तकलीफों को बरदाश्ट कर सकता हूँ लेकिन आप आप वह महफूज नहीं है जहन्नम की गल्मे में आप जुलस सकती हैं अम्मी नहीं अली यह जादूई कड़े हैं यह हमें जहन्नम के आख से भी और वहां के होने वाली हावा की कमी से भी हमारी हिफाज़त करेंगे पर इसका असर सिर्फ तीन घंटे तक रहेगा मतलब कि हमें उससे पहले ही जहन्नम जाकर शैतान को कैद करके वहां से वापस लोटना होगा होलेन की सारी ताकते उसके लाल तावीज में हैं कर उसे कैद करना है तो इस तावीज को तोड़ना होगा और एक बार होलेन कैद हो जाए फेरे बिस गमजोर हो जाएगा क्योंकि उसकी ताकते आधी हो जाएगी अली बाबा आस तक नाकामियब नहीं हुआ है इसलिए मैं जहन्नम तो जाओगा तुम मुझे जहन्नम जाने का रास्ता बता हो रास्ता मैं जानती है सूरज जलते ही हम जहन्नम के लिए निकल पड़ेंगे पड़ेंगे